हाजी तो कैसे होप करता हूं सारे बढ़ी आओगे और मैं भी बढ़ी आओं क्यूंकि इस चनल का फ़ाई फर्स्ट पेमेंट आ गई है तो इस वीडियो में मैं आपको क्या बताने वालों बस यहीं बताऊंगा पेमेंट कितनी आई है बैंक कितना कट कर लेता है टेक्स क्रू यूटूब आपको पैसे नहीं देता है यूटूब पर लोग आप जैसे आप लोग उपेन करते हो तो उसमें एक लिमिट होता है कि जब तक आप 500 रुपे नहीं जूटाओंगे तब तक आप उसे निकाल नहीं सकते हो अपने एकाउंट तक आपके एकाउंट में पैसे नहीं आएंगे तो आप 100 रुपे जितना जादा अपलोड करोगो उस वीडियो पर अप्लोड करोगे और दूसरी चीज उस पर भीज आनी चाहिए अगर आपकी वीडियो पर भीज आती है तो बस सिंपल सा है कि उस पर एड आएगा और एड प्वाइंट पर कि भाई तुमारी पेमेंट कितने आए तो मेरे पेमेंट कितने आई अब वह बात करते हैं तो 21 तारीकों मेरे पास एक मेल आता है गूगल एक्सेंस के तरप से कुछ ऐसा इसमें यह लिखा आता है कि भाई आपका जो पेमेंट है वह भेज दिया गया है मत पांच दिन में वेट करने में क्या जाता है तो मैंने सुझाए कि चलो पांच दिन तक वेट कर ही लेते हैं तो फाइनली 26 तारीक खो जाते हैं और 26 तारीक लाज दिन था और लाज दिन मैंने सुझा कि आज की दिन तो आएगा ही आगा और फाइनली 9 बजे मेरे पास एक मे देखता हूँ और महली में जान गया था कि भाई पैसे कही मेसेज होगा तो मैंने देखा तो उसमें फाइनली यहीं लिखा था कि आपका रिचार्ज खतम होने वाला है तीन दिन में रिचार्ज खतम होने वाला है रिचार्ज करवालो खेर 9 बज़े तक तो नहीं आपता था लेकिन तेन घंटे बाद पूरे 12 बज़े मेरे बैंक का मैसेज यह आता है कुछ ऐसा आता है जिसमें यह लिखा रहाता है कि एकाउंट इतना में कुछ इतना पैसा क्रेडिट हुआ है अब इतना का पैसा मैं बताऊंगा भी आंगे ठी अब आते हैं अच्छी तरीके समझना जो भी बताऊंगा यहां पे स्क्रीनिल सोट्स होगा तो अच्छी तरीके से देख लेना ठीक है तो फइनली मेरे एटसेंस में जो कि मैने आपको पहली बता दिया है कि एड़ जुटाने परते हैं तो मैंने एक सो ड्रय जुटाए लन ट्वेंटी एड डॉलरं फॉंट Ugh में कुछ्टा प्रतुर्म कि ओड़ेंज 7 रडुट अब बात करते हैं कि $20GM मेरे एका walked अगर इसे convert करोगे당 इंडियन रूप मे तो कुछ 9500 कुछ सम्थिंग रूपए बजेंगे ठीक है 9500 समझ जाओ इतना मतलब लेकर चलो इतना और इतना कुछ बनते हैं तो मेरे पास पेमें 9500 सम्थिंग रूपए ठीक है इतनी रूपिज आय थी लेकिन मेरे अकाउंट में कितने आया तो वो था 9250 रूपिज मतलब इतना ही रूपए मेरे अकाउंट में मतलब एक तरीके समझ सकते हो कि बैंक ने 2500 रूपए कट कर लिए ठीक है तो मतलब समझ जाओ कि वहां से लेकर यहां तक आने मेरे अकाउंट तक तो तीन से 400 रूपए ऐसा ही कट जाते हैं जैसे कि वहां पे एक पॉइंट कुछ डॉलर कट तो यह पैसा मेरे अकाउंट पे नहीं आपाता तो दिल से धन्यवाद और बहुत बहुत जादा धन्यवाद कि आप लोग ने मुझे यहां तक लिकर आया है फिर से मैं भाई यही बोलना चाहता हूं कि आप लोग ने अगर सपोर्ट नहीं करते तो सायद मेरा फर्स्ट पे या एटसेंस रिलेटर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो कोमेंट कर सकते हो नहीं तो इंस्टा पर डियम भी कर सकते हो तो आज के लिए इतना ही बिलते अगले वीडियो में और हां आप लोग हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो क्योंकि आपको एडिटिंग से रिल वीडियो मिलते रहेगे तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अंगले वीडियो में तब तक के लिए